वेलकम तो तैयारी एक्जामकी डाट कॉम मैं गुन्जन कुमार आज हम लोग डेली सब ओर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन बोर्ड का एक्जामिनेशन फॉर्म यानि अप्लिकेशन फॉर्म कैसे भड़े जाते हैं वो आज हम लोग step by step सीखेंगे आज हम लोग discuss करेंगे कैसे हम लोग registration करें क्योंकि हड़ पोस्ट के लिए आपको पहले अपने आपको register करना पड़ेगा वो भी डेली सब ओर्डिनेट सर्विस सेलेक्शन बोर्ड के official website पे फिर आप जिस category के eligible है उसकी forms आपको fill up करने पड़ेगी form fill up का charge is 100 रूपीज है start करते हैं थोड़ा notification को पड़ते हैं फिर उसके बाद हम लोग online registration कैसे करते हैं वो हम लोग आपको सिखाएंगे दोस्तो इससे पहले मैं चाहूंगा आप हमारी YouTube चैनल तैयारे एक्जामकी को like करें, subscribe करें और bell icon दवाना कभी नबूले जिससे की आपको day by day हमारी updates आपके पास मिलती रहे और अपने दोस्तों में share करना कभी नबूले ठीक है दोस्तों इसके साथ-साथ आप हमारी website तैयारे examki.com वहाँ आप विजिट कर सकते हैं वहाँ पर भी हमारे exam से related जितने भी news है वो आपको updated मिलेंगे साथ-साथ हमारे जितने भी course launch हो रखे हैं चाहे वो skill development course है, job oriented course हो या फिर government examinations course हो वो सारे आपको available मिलेंगे और हमारी facebook sites पे भी आप विजिट कर सकते हैं तो ठीक है दोस्तों आए हम लोग start करते हैं पहले notification से यह हमारा Delhi Subordinate Service Selection Board का official website है दोस्तों इसका जो official website है दोस्तों वह है dssbb.delhi.gov.in यह Delhi Subordinate Service Selection Board का official website है यह है हमारा Vacancy Notification Advertisement No.0102 थोड़ा सा Advertisement के वारे में भी हम लोग पता करते हैं क्या है यह official website है Advertisement No.01-21 यह 01 यानि कि इस साल का पहला notification है और 21 का मतलब 2021 ठीक है दोस्तों यह Government of N.C.T. of Delhi की तरफ से यह निकाला गया है Important Notes Only online application will be accepted इसका मतलब होता है कि स्रिफ online application को ही accept किया जाएगा Application received through any other mode shall be stand reject automatic यानि कि दोस्तों अगर कोई भी application online के अलावा किसी और mode से बढ़ा जाए वो automatic reject हो जाए Opening date of application 15 March 2021 यानि की online application fill करने का starting date है 15 March 2021 ठीक है दोस्तों और choosing date of application वो है 14 April 2021 ठीक है दोस्तों इसमें जितने भी post है उसके बारे में details दी गई है जैसे post का code क्या है name of the post name of the department grade क्या है grade pay क्या है category क्या है किस category में कितनी कितनी vacancy आ रखी है total category क्या है यह सारे details इस notification में दे रहे है इस notification में जो post है हमारे लगवग हो है Technical Assistant ठीक है दोस्तों Technical Assistant के अलावा lab attendant की वी post है Assistant Chemist की आ रखी है Assistant Engineer की बी post है Junior Engineer की बी post आ रखी है Draftman Grade One की भी post आ रखी है personal assistant की बी post us रखी है Pharmacist की भी आ रखी है जय वह हो हो Hemopathic हो या फिर युनानी हो Assistant Director की भी post आ रखी है Junior Storm потok Tax की post है आसिस्टेंट, फोर्मेन की पोस्ट आ रखी है दोस्तों, जो ओनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म का लास्ट एट है वो 14 अप्रीन 2021 जैसा कि मैंने आपको वता दे रखा है तिल 11 बच के 69 पीम ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इस अड्विर्टीजमेंट में हर पोश्ट के लिए क्या-क्या क्रेक्ट एडिया है, वो दे रखा है ठीक है दोस्तों, यह सारे इस्ट्रक्शन है, कैसे क्या भरने है इस जर्वेशन का है, क्या है, कैसे है, अप्लिकेशन फॉर्म हंडडर उपीस का है वो सभी चीज आपको मैं दूसरी वीडियो में डिसकस कर चुका हूँ, ठीक है दोस्तों, क्वेशन पैटर्न क्या है, कितने क्वेशन पुछे जाते हैं, टेर वन है, इसके इस्ट्रक्शन पैटर्न है, वो बताया गया हुए है, एक्वेशन जो है, वो वन टियर और टू में होंगे, ठीक है दोस्तों, टियर वन के सारे डिटर्स दे आखे हैं, टियर टू के सारे डिटर्स दे आखे हैं, अब चलते हैं, हम लोग एज रिलाक्सेशन के बारे में भी बताया गया है, कितनी एज क्या रिलाक्सेशन है, सारी चीज नोटिफिकेशन में में मैंसल है, ठीक है दोस्तों ठीक है दोस्तों सारा कोई इसके अंदर मेंसल कर रखा है अब हम लोग फॉर्म बढ़ना सीखते हैं कैसे अपने आपको रेजिस्ट्रेशन करा है और कैसे इस फॉर्म को फिल करें ठीक है दोस्तों यह हमारा का DSSB यानि कि Delhi Subordinate Service Selection Board का Official Website है जैसा कि मैंने आपको बता है notification यहां से हम लोग रीट कर सकते थे ठीक है वैसे हम लोग application form भी हम लोग online यहीं से बढ़ें यह हमारा है Link for Online Application Registration System OARS यानि कि OARS का मतलब होता है Online Application Registration System इस पे आपको क्लिक करना है इसके बाद एक pop-up window खुलेगा This link will take you to an external website https//tssbonline.nic.in DSSB का यह official website है जहां आपको यह automatic links open हो जाएंगे एक चीज का धियान रहा है अगर यह website open नहीं होती है तो आप इसके pop-up window में जाएंगे जैसा कि आपने देखा यह pop-up window ने उसको ब्लॉक कर रखा है आप जो भी अपना ब्राउजर यूज कर रहे हैं चाहे वो Chrome हो, Mozilla हो, Firefox हो या Internet Explorer हो उसके pop-up window को में जा करके आप चेक करेंगे कहीं यह यह website का link ब्लॉक तो नहीं कर रखा है आपको simple जाना है, इस pop-up पे click करना है और done कर देना है ठीक है दोस्तों जो यह आपका open हो गया फिर से आपको आना है दुबाड़ा से इस link को click करना है फिर से pop-up window आएंगे और इसके वाद आपका next website खुल जा रहा है यह किसी-किसी browser के साथ होता है आपको मैंने इसलिए inform किया कि अगर आप cyber cafe में जाते हैं वहां आपको बहुत सारी problem है आईए क्योंकि वह लोग pop-up window को block करके रखते हैं ठीक है तो आप घबड़ाईएगा नहीं आप जैसा मैंने आपको इस टेप बता है वैसे आप आप ना open कर सकते हैं यह है OARS Online Application Registration System Delhi Subordinate Service Selection Board Government of NCT of Delhi यह इसका official website है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है कि अगर आपको online application form बढ़ना है तो पहले अपने आपको आप रिस्टर करेंगे अगर आप new user है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि Delhi Subordinate Service Selection Board के जितने भी पोस्ट है उसकी online application form बढ़ने के लिए सबसे पहले आपको अपना registration करवाना पड़ेगा इस website पे जब आप registration कराएंगे तो आपको यह permission देगा आपकी qualification के हैंसे कि आप कौन सा पोस्ट भर सकते हैं लिस्वल है कौन सा पोस्ट के लिए आप लिस्वल नहीं है ठीक है दोस्तों चली हम लोग रिट्रेश्टर करते हैं तो आप अगर आप पहले से register है, तो आप simple सा click to sign in करेंगे, ठीक है दोस्तों, अगर आप नए register है, पहली बार इस portal पे आ रखे है या इस website पे आ रखे हैं, तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर new register, click for new registration करना है, ठीक है दोस्तों, तो मैंने यहाँ click किया, जैसे आप click करे आपको नया window open होगा, यहाँ आप अपने आपको register करेंगे, ठोड़ा समय आपको information दे दू, आपके form भरने से पहले आपको कुछ चीजों की जानकारी होनी चाहिए, जैसा है कि instruction for candidate लिख रखता है, the field with star marks are mandatory, यानि कि जितने भी star marks दे रखे हैं, वो आपको field भरना ही भरना ह the case of roll number of class 10th is in alpha numeric, then use only numeric character of roll number for example, इसका मतलब हो, alpha numeric का मतलब होता है दोस्तों, कि आपका जो roll number है, वो alphabetical और numerical दोनों का mixture अगर है, तो आप सिर्प उसमें से numeric characters ही use करेंगे, alphabet को छोड़ देंगे, जैसे कि alphabet जो हो जाते हो, हमारे a, b, c, d to z तक होते हैं, और जो numeric होते हैं, वो 1, 2, 3, uncountable तो कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है दोस्तों, for example, example के लिए, if your roll number is 1, 2, c, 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 0, 2, 0, 4 है, तो हम लोग उसमें, जितने वी alphabet है, उसे हटा देंगे, जैसे कि c, s, c, ये हम लोग हटा दिया, और जो बचा, 1, 2, 0, 2, 0, 4, ये हम further, please do not enter prefix 0 in class 10th roll number as system will truncate all the leading 0 from left automatically, यानि कि दोस्तों, इसका कहने का मतलब कि अगर आपके roll number में, prefix, prefix का मतलब होता है कि अगर आपके roll number में 0 पहले लगा है, तो आपको उसको हटा करके ही इंटर करना है, क्योंकि जो system है, वो 0 को automatic हटा देगा, ये example के तौर पे में आप लोगों को दिखाया जा रहा है, इफ roll number is 00123456012 है, तो आपको जो इंटर करना है, वो सिर्फ यही करना है, 0 हटा देना है, 12345012, only as class 10th roll number, 10th के roll number की ही बात की जा रही है, आपके किसी और 12th के या फिर graduation के roll number की बात नहीं की जा रही है, ठीक है दोस्तों, अब तीसरा point से, candidate can apply for various posts, only after registration, ये जो मैं आपको बता रहा था, वही चीज़ है, कि पहले आपको registration करना पड़ेगा, फिर आप कोई भी post के लिए apply कर सकते हैं, after registration, मतलब registration के बाद, candidate is required to quote his, her registration number as login ID and password for further accessing the online system, मतलब की एक बाद registration होने के बाद, जो आपका ID है और password है, वो further online system use करने के लिए होगा, चौथा point है, the ID proof that is entered by the applicant, applicant का मतलब होता है, आप, जो form भर रहा है, will be cross-checked at the time of examinations and submission of e-dozer, if shortlisted, अगर आपका application का मतलब होता है, कि अगर आपका application shortlisted हो जाता है, तो आपने जो भी ID proof लगा रखा है, उसका cross-examination होगा, यानि कि आपके, आपकी जो ID proof का check होगा, आपको जो भी form इसमें बढ़े ने है, वो आपको देख करके भरने है, carefully भरने है, एक बार अगर submission हो गया, फिर आप उसको change नहीं कर सकते हैं, तो दोस्तों start करते है, form कैसे फिल किया जाते है, पहला है, name of applicant, अच्छा दोस्तों यह धिहान आप जरूर देंगे, इसके जब भी आप name field कर रहे हों, तो अपना prefix जैसे की mister, message जो नहीं देना है, जो यहाँ पहले से mention है, do not prefix mister, mrs, km, sh, smt, dr, doctor, professor, etc, तो यह आपको नहीं लगाना है, जैसा कि अगर आपका नाम Mr. Gunjan Kumar है, तो मैं इसमें सिर्फ Gunjan Kumar ही type करूँगा, Mr. नहीं type करूँगा, Mr. हमारा prefix होता है, यह हम लोगों को नहीं लिख में आते हैं, जैसा कि मेरा नाम है, Gunjan Kumar, आपको हमें सा ध्यान रखे है, capital letters में ही, सारे forms को fill करेंगे आप, G-U-N-J-A-N, Gunjan K-U-M-A-R, तो दोस्तों यहाँ आप देखिए, re-inter name of applicant, यानि कि दुबाड़ा से enter करना आई है, यह बहुत अच्छी बात है दोस्तों, जिससे कि हमारा form दुबाड़ा re-inter करने से, हम लोग की गलती करने की कोई chances नहीं होती है, जो भी information हम लोग fill करते हैं, वो सही होता है, यह मैंने अपना नाम fill किया, next है re-inter name of applicant, यानि कि दुबाड़ा से हमें फिर से वो इंटर करना है, हमारा नाम, दुबाड़ा इंटर करने से हमारी गलती होने की chances कम हो जाते हैं, form सही-सही fill up होते हैं, मैं दुबाड़ा अपना नाम इंटर करूंगा, ठीक है दोस्तों, अब यह पूछ रहा है date of birth, dobs per certificate of class 10, मतलब कि आपका जो certificate है, 10 का certificate है उसके जो भी आपके date of birth है, वो यहाँ पर आपको mention करना है, ठीक है दोस्तों, मैं अपना जो date of birth है, दोस्तों वो मैंने इंटर किया, उसके बाद re-inter your date of birth, फिर से मुझे date of birth को re-inter करना है, verification के लिए, 2000, January 1st, यह मैंने अपना date of birth भी इंटर कर दिया है, date of birth वो format होता है, वो DD, यानि के day, MM, यानि के month, YYY, यानि के year format में पढ़ना है, अब आपका है, इंटर roll number of class 10, दोस्तों आपने देखा होगा, यहाँ पर roll number इंटर करने से पहले आप एक सीज को ध्यान रखिए, उपर column number 2 में लिखा गया हुआ था कि अगर आपके roll number के आगे 0 लगा हुआ हो, आप उस 0 को हटा रहेंगे, मैं सिर्फ आगे लगा हुआ है, यह प्रिफिक्स की बात कर रहा हूँ, अगर बीच में 0 लगा हुआ है, उससे नहीं हटाना है जैसे कि यह उपर है 00123456012, ठीका दोस्तों, इसमें जो है आगे का 0 है, वो सिर्फ हटाना का है, जैसे कि आप इसका example दे रखा है, इस है 123456012, तो आपको 0 हटा करके, आपको आपके roll number को इंटर करना है, जैसा कि मैं इंटर कर, मेरा roll number है, सपोज 012345, ठीक है दोस्तों, तो मैं इसमें से 0 हटाऊंगा, सिर्फ लिखूंगा 12345, ठीक है, फिर दुबाडा से इंटर करना है, मुझे 12345, ठीक है दोस्तों, अब यहां आगे जो लिख रहा है, अब आगे next है, जो हमारा select year of passing of class 10, तो आप जब आपने class 10 complete किया था, examinations complete किया था, फिर जल्क आगया हुए थे, उस year को यहां mention करना है, दोस्तों, मैं तेल का, पास क्या रूप रोजिन 18, reselect, फिर दुबाडा से आपको इंटर करना है, reselect year of passing of the class 10, मैंने दुबाडा से इंटर कर दिया दोस्तों, ठीक है, select gender, अब आपको अपना gender select करना है, आप male ह तो female किजिए, transgender है तो transgender है, तो transgender field किजिए, मैं male हूँ, तो male, मैंने male select किया, reselect genders, दुबाडा से आपको फिर से select करना है, male मैंने किया, next है nationality, तो दोस्तों, मैं Indian हूँ, तो Indian select करूँगा, अगर मैं others हूँ, तो other select करूँगा, ठीक है दोस्तों, अब इस male, next है father's name, ठीक है father's name के आगे star marks नहीं लगा हुआ है, आप चाहते हैं तो fill करना किजिए, नहीं चाहते हैं तो नहीं fill किजिए, ठीक है दोस्तों, क्योंकि star marks वाले print mandatory है, वो तो आपको भड़ना है, father's name में मेरा है, मैं फिल करूँगा, मैं सारी details फिल करूँगा, फिर दोस्तों, इसमें इसा कोई भी prefix लगा हुआ है, वो आपको यहां mention नहीं करने है, तो अपने father's name जैसे है, मैं, a-m-a-r-am-r-a-u-e-t-a, ठीक है, फिर आपको दुबाड़ा से re-enter करना है, father's name, तो मैं फिर से enter करना हूँ, ठीक है दोस्तों, next time mother's name, आपके mother's name, जो तेंद के certificate पे हैं, वो आ आपको mention करना है, re- wedu, ठीक है, ठीक है दोस्तों, फिर से आपको re-enter करना है, mother's name, फिर मैं mother's name इंटर कररा हूँ, ठीक है दोस्तो, spouse name, ठीक है दोस्तों यहां पर आपको तो इंटर करना है अपनी वाइफ का नाम इंटर करें अगर पत्नी है अगर फॉर्म भर रही है तो पत्ती का नाम इंटर करना है फिर यहां पर आप देखने में साड़े कॉलम के अगे प्रिफिक्स नहीं लगाने हैं दोस्तो सब्सक्राइब करें यहां चाहिए दोस्तों में और इंटर करना है तो इस आपको अपना यूनिक नाम आपने नहीं दे रखा था है इस साइट पे दोस्तों वही देना है तो मेरा biz mobile number है वो में इंटर रहा हूँ ठीके दोस्तों मैंने अपना mobile number इंटर किया फिर वी इंटर वी प्ला नॅब्बर तुगार और तर göz ने अपना no-num in sighs को दोस्तों उलीडी बिल्वय दिजिए गया घ्सके आपके canaop यहां पर the value is not same as mobile number मैंने कुछ गलती की यानपुच करके किया था जिससे कि आपको यह पता चल सके कि क्या गलती है और जब भी यह दोनों match नहीं करेगा कोई भी फिल्ड जो दुबाड़ा से फिल्ड करना है तो आपको एरर देगा ही देगा तो आप इसको फ्रेसे ठीक किज जैसा है कि मैंने यहां पर गरवर किया था अब यह ठीक हो गया है आपका email id email id भी वही देना है जो पहले से intern नहीं है और आप उसको access कर सके access करने का मतलब आप उसे open कर सके क्योंकि OTP या फिर id password सब इसी पर जाते है जितने भी notification होंगे आपके सारे इसी मेरी email id पर है अपना email id दे रहा हूं ठीक है दोस्तों फिर से दुबाड़ा रिइंटर यो email id next है आपका यहाँ OTP वह इसमें इंटर करना है जो आपने mobile number और email id दे रखा है दोस्तों तो जैसे ही आपने get OTP करेंगे आपके mobile और email id पर OTP चला जाएगा यह इसलिए किया जाता है कि जो new person ही इस form को भड़क सके जो fake होते हैं उनके लिए यह नहीं है मैं इसके click कर रहा हूं दोस्तों दोस्तों मेरे mobile पर OTP आ चुका हुआ है मैं यहाँ OTP इंटर कर रहा हूं ठीक है दोस्तों अब verify OTP करेंगे तो मेरा mobile verified हो गया है please process to register ठीक है दोस्तों next है identity proof details आपको अपने details इंटर करने है for ensuring of guidelines of photo identity card which need to be submitted by the candidate ठीक है दोस्तों in case of aadhaar number is provided then no scan ID proof is required to be uploaded इसका मतलब होता है दोस्तों कि आपने अगर aadhaar card का number यह mention कर रखा है तो आपको किसी भी और ID की जुरूत नहीं है जो कि scan करके आपको upload planning होती है जैसे कि पहला है do you want to give aadhaar as an ID proof अगर आप yes करते हैं तो अधार की details आपको उटिल करनी पड़ेगी अगर no करते हैं एक नया window खुल जाएगा पहला है इसमे select type of your ID proof जैसे कि आपके पास जो भी ID proof है इन मेंसे वह आप यहाँ पर mention कर सकते हैं driving license, pen card number, passport, order ID card ठीक है दोस्तों अगर आप कुछ भी select करते हैं इन मेंसे जैसे driving license मैंने select किया तो आप वह इंटर ID proof of number, driving license number आपको select करना पड़ेगा उसका re-enter your ID proof दिवाड़ा से इंटर करना पड़ेगा इंटर your name as on ID proof तो आपको यहाँ पर अपने name को लिखना होगा जो आपके ID proof के दे रखा है driving license पे तो आपको फिरसे दुबादा से वही आपको ID proof का name इंटर करना पड़ेगा जो आपका नाम driving license पे है ठीक है दोस्तों अब यहाँ पर आपके driving license को upload करना पड़ेगा scan करके ठीक है दोस्तों और upload करने के लिए कुछ criteria है जैसे कि आपको आपका जो file size है वो 15 kb से 60 kb के बीच में होना चाहिए minimum resolution of pancar driving license is 300 into 200 यानि 300 width होना चाहिए और 200 का height होना चाहिए और voter ID card यह है pancar driving license के लिए और अगर आप voter ID card upload कर रहे हैं तो आपका जो scan resolution होगा 200 into 300 200 width होगा और 300 height होगा pathcode की details आप इंकर कर रहे हैं तो आपका resolution होगा वो 450 width होगा और 300 height होगा इन pixel यह सारे pixels में होगते हैं दोस्तों और वह भी jpg या jpeg format में ही होगे बाक्ची चीसी format में भी शप्त नहीं किये जाएंगे तो दोस्तों मेरे पास अपना अधार कार्ड है मैं अपना अधार कार्ड इंटर करूँगा जैसा कि मैं जानता हो कि आज की डेट में सभी के पास अधार कार्ड है तो आप लोग अपनी अधार कार्ड को ही इंटर की से ठीक है दोस्तों तो मैं अपना अधार कार्ड इंटर करूँगा अधार कार्ड है मेरा मैंने अपना अधार कार्ड इंटर किया फिर दुबाड़ा सर्वी इंटर यो अधार नंबर फिर से अधार कार्ड को फिर से इंटर करना है नेक्स्ट है इंटर नेम एज अन अधार कार्ड आपका अधार कार्ड पर जो नेम है वही आपको इंटर करना है तो दोस्तो मेरा जो नाम है वो मैं इंटर कर रहा हूँ next पुछी इंटर नेम आईजा उन्या धारकार फिर से आपका धारकार पर जो नेम है आपका वो इंटर कर रहा है next है आपका password तो दोस्तो password जो है वो एट डिजिट का होगा एट डिजिट में आपको एक capital letters होना चाहिए ठीक है दोस्तों एक lower letter होना चाहिए एक digit होना चाहिए और एक special character कोई सावी होना चाहिए तो दोस्तों मैं आपको password बनाना सिखाऊंगा कैसे password आप लिख सकते हैं मैं notepad open कर रहा हूँ दोस्तों देखिए जैसे मेरा नाम है गुंजन कुमार मैं अपना गुंजन का जी capital लोंगा यू एन जे एन ठीक है दोस्तों गुंजन अब मैं इसमें अब दे सकता हो या कोई भी आज़े सकता हो या कोई भी स्पिसल करेक्टर दे सकता हो और फिर मेरा जो data worth है उसका लाश्ट लिगित लाश्ट फोर डिजित मैं इसमें इंट्रेट होंगा क्योंकि मुझे यह याद रहे है ठीक है दोस्तों दोस्तों यहां आप देखेंगे यह हमारा एक capital letter हो गया यह हमारा small letters हो गया यह हमारा special characters हो गया और यह हमारा digit हो गया ठीक है दोस्तों तो यह यह digit से ज्यादा का है मैं इसे यहीं इंटर होगा जी यू जी अड़ेट दोस्तों आप आड़ेट की जिला यह star mark दे सकते हैं या कोई भी character दे सकते हैं फिर से फिर से दो बाड़ा इंटर पासपट करना है दोस्तों तो दोस्तों मैंने अपना पासपट देखिए मैंने जानवर उसके गलती किया था इससे की मुझे पता चले कि पासपट मैंने मैस के सेम लिखा है या नहीं लिखा है मैं दुबाड़ा से इंटर करूंगा दोस्तों दोस्तों मैंने ऊपर एक जीरो ज्यादा लगा दिया था इसलिए पासपट मैस लिए अब नेश्ट है आपको अंडर टेकिंग यह आपका जो अंडर टेकिंग है वह आपको यहां पर देखना है ठीक है पिभी आप पहले देख लिए आपका कॉम्ट सही से बढ़ा है या न सकते हैं यही गए हैं मैं इसको सेव कर रहा हूँ अपने डेक्स्टॉक पे प्रिव्यू जैसे ही किया मैंने यह कुल कर आगया मेरी दिटेस सारे यहां पर फिल वो रखी है दोस्तों जैसे कि निम आप अप्लिकेंट गुंजन कुमार गुंजन कुमार रिट्र रॉल नंबर मेरे फादर्स नेम मदर्स नेम मेरा मॉवाइल नंबर मेरा एमेल आइडी सारे के सारे डिटेल्स फिल उडखी है जो भी मैंने देख रखाया दोस्तों ठीक है दोस्तों यह मेरे जिकनी भी डिटेल्स है वो फिल उडखी है अब नेश्ट है आपकी जो रिश्ट्रेशन फर्म है जो आपने फिल कर रहे था उसको अग्री करना है और नेश्ट शब्मिट का बटन प्रेस करना है दोस्तों यहां सेव करने की पासवर पूछा जान यहां जो है यहां जो है यू are successfully registered on OARS portal of DSSB. जो registration number is this. मेरा यह registration number है. यह is a combination of DOB, roll number of class 10th and year of passing of class 10th. ठीक है यह roll number है. मेरा यह आपके your registration number has been sent to on your registered email id and mobile number मेरा जो registration number है वो जो की ये है वो मेरे mobile number और मेरे email id पे send कर दिया लिया है कि use your registration number as login id and password तो दोस्तो अब हम लोगों ने अपने आपको register कर लिया है दिल्ली subordinate service selection board पे ठीक है दोस्तो अब हम लोग form कैसे बढ़ेंगे वो देखते है तो click to signing इस पे click करना है आपको date of birth अपनी जो आपने mention कर रख रहा है वो देरा है दोस्तों तो वो है मेरा जो मैंने date of birth इंटर किया था वो मैं दे रहा हूं ठीक है दोस्तों अब आपसे roll number पूछा जा रहा है पासवर्ड दोस्तों यहां पर जो हम लोगों ने पासवर्ड बनाया था वो यहां इंटर करना है दोस्तों अगर आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो नीचे पासवर्ड पर जाकर आप अपने पासवर्ड को ठिक कर सकते हैं अब चलते हैं तो हम लोग अमने जो पासवर्ड बनाया था वो यहां इंटर करते हैं तो वो मेरा पासवर्ड है capital G U N J A N add the rate to नेक्स्ट आपको capture code देना है जो आप उपर लिख रखा है वो है 734146 और मैं इसको sign in करूगा window open हो रखा है जिसमें गुंजन कुमार registration number मेरा registration number 10 है वो enter है देखे दोस्तों आज 15 मार्च 2021 है आज की दिन ही online registration form open हुए है अभी 11 बज़ के 21 मिनट हो रहे हैं दोस्तों ठीक है यहाँ option है apply का qualification experience का upload photo का है edit application का है submit final application है home पे आप जा सकते हैं print application जा सकते हैं यह जा सकते हैं चलान answer key पे जा सकते हैं final answer key वर्फ पर जा सकते हैं फ्यूव रिजर्ब देख सकते हैं upload registration कर सकते हैं change password कर सकते हैं और log out कर सकते हैं registration यह है वे दिद्दस जो मैंने आपको किया है इंट्रेट किया था आप चाहें तो यह modify पे करके उसको modify भी कर सकते हैं ठीक दोस्तों यहां से आप modify कर सकते हैं हम लोग अब देखेंगे apply कैसे करना है ठीक है दोस्तों अब जो है सारी advertisement यहां पर open हो चुकी है आपको जिस post के लिए भी हैकर आप हो है उसको आपको अप्लाइब करना है ठीक है दोस्तों तो हुआ है ठीक हो कि अब चाहिए कि अभी प्लाइब कर सकते हैं चेहां डेकर हों दोस्तो प्रजन एड्रेस आपको यहां पर लिखना है आप याने की अभी कहा रहा है जैसे कि आप अगर देली से बाहर के हैं और देली में रहे रहे हैं तो आपको दिल्ली का ड्रेस देना है अगर आप चिनई के हैं और देली में रहे रहे हैं तो आपको दिल्ली का ड्रेस तो मैं जहार आए रहा हूं वह वह है कि अज़ाइब दोस्तों पिन कोड में इंटर करना है तो वह मैं पिन कोड इंटर कर रहा हूं गाए पराइब दोस्तों मैं निस जो है वह पर्मानेंट आड्रस है इसे करते हैं जहां से आप बिलॉण करते हैं next है category आप किस category से belong करते हैं दोस्तों अगर आप UR से हैं, OVC से हैं, SC से हैं, ST से हैं या EWS से हैं तो आपको इन सभी में से जो भी जिससे भी आप belong करते हैं वो आपको इसका certificate आपको यहां लगाना पड़ेगा आप उसको select किजिए उसके बाद यह कुछ details हैं, आप एक serviceman है, government servant है या departmental candidate है वो सब आपको इसमें से जो भी है उसमें से चिक किजिए और सब category में आपकी यह इतनी सारे details है, अगर इसमें से कोई भी category में आते हैं तो आप इसको fill कर सकते हैं उसके आपको यहां पर चिक करना है और आपको submit करना है, दोस्तों यहां देखेंगे आप step 1-5 यानि कि 5 page का यह form है, आप अभी पहले page पे हैं इसको submit करना है, please select category, तो आपको category select करना है ठीक है दोस्तों मैं viewer select करेंगा दोस्तों और यहां पर मैं submit का बटन है, हमारे जो भी documents है वो upload करने हैं जैसे photographs, signatures, left thumble impression and right thumble impression दोस्तों आइए चली हम लोग upload करते हैं, आपको choose file में जाना है, दोस्तों इससे पहले आपकी जो photo है वो लगभग 50 kv से 30 kv के बीच होनी चाहिए और उसका width और height है वो आपका 480 oblique 672 pixel होनी चाहिए दोस्तों यह हम लोगों ने upload कर दिया photo, ठीक है दोस्तों अब आपका signature हो, अब हमारा signature upload करना है, दोस्तों हम लोगों ने अपना signature भी upload कर दिया, upload करना है दोस्तों थे कमेने डुक्तुमिर्स ね अब हमादा थम्बल इंप्रेशन। उसे अफ्लोड करना है और उसकाल रिlorode का बटन करना दुस्तों अप्लोड हो गया ठीक राइट था वीडार के राईट थम्बल इंप्रेशन करना है. फिर यह हम लोगों का upload का button है वो click करना है ठीक है दोस्तों तो मेरे यह मेरी photo आ गए नेक्ष्ट है desirable experience ने मेरा जो कोई भी experience नहीं है इसलिए मैं इसको नहीं पर नेक्ष्ट पे चला जाओंगा मैं दोस्तों नेक्ष्ट पे जाते ही यह मेरी details ओपन हो गई दोस्तों अगर मुझे कुछ इसमें से details एडिट करनी है तो मैं एडिट करूंगा नहीं तो मैं यहां पर final submission करके पे कर दूँए टीकर दूस्तों add qualification experience अगर आप यहां पर add करना चाहते है तो वह गया step 4 अब्लिक 5 नेक्ष्ट है pay online or submit final application तो मैं इसको पे करूंगा दूस्तों नेक्ष्ट जो विंडो उपन होगा select post applied लेप्लाइट लेप्लाइट के लिए मैंने apply किया है पे online या फिर अब next है status आप यहां पर अपना जो फॉर्म है जो फिल किया उसका status आप देख सकते हैं ठीक है दोस्तों आप अपने print application ले सकते हैं जो अगर कुछ पेंड नहीं हुआ तो वह यहां आ जाएगा तो इतनी सारी यहां पर details होती है आप चाहें तो यहां पर किस भी changes कर सकते हैं दोस्तों यह रहा हमारा Delhi subordinate service selection board का online application form कैसे भरे जाते हैं कैसे apply किये जाते हैं वह आज मैंने आपको बताया है दोस्तों ठीक है दोस्तों मुझे जैसा लगता है यह बहुत information video है क्योंकि बहुत लोग बहुत सारी गल्खिया करते हैं बहुत लोग डरते हैं cyber cafe जाते हैं किसी को बोलते हैं application form बढ़ने के लिए जबकि application form बढ़ना बहुत easy है आप चाहे तो step by step बढ़ करें खुद से भर सकते हैं ठीक है तो कुछ चीजियों का ध्यान रखना पड़ता है जैसे आपके photographs size है वह आपको अप्लोड करनी है signatures upload करने है thumbnail impression upload करने है और जो आपका reservation criteria है उसके related जो भी documents है वह upload कर दे हैं ठीक है दोस्तों तो आज हम लोगों ने यह चीज सिखा तो दोस्तों इसी के साथ मैं चाहूंगा कि आप हमारे YouTube चैनल तैयारी examki को like करें subscribe करें वेल आइकन दमाएं जिससे की आपको time time पे notification हमारे जितने भी online notification form बढ़े जाते हैं उसकी notification आपके पास आती रहे और इसके साथ आप हमारे तैयारी examki.com पे विजिट कर कीजिए वहाँ पर आपको जितने भी notification है वहाँ भी available मिलेंगे जितने भी courses है वो चाहिए वो job oriented course है skill development course है या फिर comment examination preparation के वी जितने भी courses है वह साड़े वहाँ आप तर दे रखें है आप उसे चाहिए पर सकते हैं और अपनी knowledge को बढ़ा सकते हैं ठीक है दोस्तों